आपकल इंसाना वा अल्लम हुल बयान वस्सलात वस्सलाम अला रसूल ही स्यदिल किन्सी वाल जान वाला आलिही वास्वादिह जबिल के लिए ज्यादाच पंगाल हो नहीं मुझे दुप फिर मारत हैं तुक्का बाद कि दो ना दूर दुच्छों पूरह है रोट जो नहीं मारत हैं धायर के लिए जन्यृत time बादे तरव्रीद के मतवालों, शंकरी रिसालत के परवानों, गौरत रुखवाज़ा के डिवानों, आजे सबसे पहले हम और आप मिलकर, आपाई नामदार, महनी ताज़दार, दोनों आलम के मालिकों मुःतार, जनाब महनी की वारगाहम में जरूत करिश करें। आपको मिला शहीत की दाओद दी गई है और अभी इशा की नमाज वोने का कम से कम 20 मिनत से ज्यादा हो चुका है और जो दो तिन आदमी आए और ये आग के पास बैठे हैं तो फिर मिलाद में आने का क्या फैदा है अगर आप मिलाद भवतीपत में सुने के लिए आए हैं तो यहाँ आग छोड़िये और यहाँ आप मिलाद में के अंदर पश्रिक लाएं और खवाबे दारें हासिर करें कि अगर खवाबे रहभाबे, थैदे बव्हाबे, और चोड़ा गटारें है स्लिमा की बारगा में अपनी खुलामें का तबुद देते हुए फिर एक मरतबा पढ़े दरूब पात अल्लाहुमा सल्लेला स्लिदना मुलाना मुष्मिन रायकु सल्ले सल्लाहु सल्लाहु ताला अल्यवसल्म हदराद मैंने इस आयत करिमा की दिरावत करने का शर्फ हासिल किया है मेरा खालिक वो मालक इर्शाद फर्माता है इन्नस्वलाता तनहा अल्पशाई वेलमुकर बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रुटती है अब नहाँ पे अफसूस की बात ये है कि आप चाहे जनसे पे जाओ या मिलाद शरीफ का प्रोग्राम अपने घर दे रखो या मिलाद में आओ या जनसे में जाओ आपको हर जगे नमाज के बारे ही में गुफ्तकु समाग करने होती है लेकिन आफिर इसकी वज़े है क्या कि आज हर मुकर्र और हर आलिम हर हाफिज पुराम नमाज के उपर उफ्तकु क्यों करते हैं इसलिए कि जब तक मुसल्मान के बच्चे के माबाब नमाजी थे जब तक बाब नमाजी था जब तक माबाब नमाजी थी तो किसी आलिम को नमाज के उफ्तकु करने की कोई जरूरत ना थे और जब से मुसल्मान के बच्चे माबाद मस्जितों को बिलान करने लगा अपने अंदर से अबादत का शौक खत्म कर दिया अब जरूरी है कि हर विलाद और हर जल्से पे नमाज के उपर उस्तरू की जाए इसलिए कि जब बाद नमाज पढ़ेगा तो बेटे के अंदर नमाज पढ़ने का शौक हो जजबा जारी होगा जब माँ नमाजी होगी तो बेटी खुद बहुत रब के बारगा में सजदा करेगी तो मेरा रब फर्माता है नमाज बेशक बेहयाई और पुरी बातों से रुकती है नमाज की बहुत अहमियत है सिल्फ पुरान मदीद में एक ही जगे नहीं बल्के दसों मकामाज से जाएद मेरा रब नमाज के तायोग से इर्शाद फर्माता है कहीं फर्माता है हाफिजु अलस्सलावाति वस्सलाति अश्ताव वाकूमू लिल्लाहि आनिती याणि नमाजु की मुहाफिज़त नरो खुसुसान नमाज याणि नमाज असर की और अल्लाह की बारगाह में अदब से खरे हो जाए कहीं मेरा रब हुद्म देता है वाकेमु श्सलाव याणि नमाज पायम करो फिर मेरा रब कहीं खुद्म देता है वामुर अहलका विस्सलाति वस्तविर अलीहा याणि अपने घरवालों को नमाज को खुद्म दीजिये और खुद्मी नमाज का पक्ता पाबंद बन जाए हुप नमाज का पका पाबंद बन जाए अब नमाज क्या है जरा तवज्य के साथ सुने नमाज हुपन इलाही है नमाज सुन्ट-े मुस्तफा है नमाज शर्यत-े मुस्तफा है नमाज जाने अबादत है नमाज शाने रियाज़त है नमाज गुनाईं से बच्रे की जमानक है नमाज भाईते के खैर कहता है नमाज ज़ण्या इसफाइ नमाज गडिशाम, बुरे होटयात आपकी गर्माँ नमाज पेशानी इस्जिर की लिए 詛फी है नमाज इस वुमिन की तहरत है नमाज पाकिस्गी की पच्चान है नमाज इनाद दीन है नमाज दीन का खंबा है अरे मूट नहीं आ जाए कि बलके नमाज असल इमान और असल दीन है अब जब नमाज असल इमान और असल दीन है तो अब मुझे ये बताएं कि सच्चा आशिक रसूल कौन कौन होगा जो मस्जिदों को बिलान करेगा जो नमाज नहीं पड़ेगा वो कैसे सच्चा आशिक रसूल हो सकता है उसके अंदर एमान उस वक्त रायों उस वक्त कामिल होगा जब मुसल्मान मुस्तफा के सुन्मतों पे अमर करने के बाद नमाज पंजगाना का एक्तमाम करे मस्जिदों को आबाद करे तब जाके एक बंदाए मुमिन के अंदर एमान मुकमर होता है अब मैं यहाँ पे अपने कौन के नوجवाने को एक मैं एक पेगाम देना चाहूंगा जो आज हमारे काम के नوجवान जो चंद उमर में अपने आपको बहुत बड़ा कुर्ण खान समझते हैं और मजहबे इसलाम को पीट के पीछे रखकर अबाए अपने जवानी की तागत के बन्याद पर अपने हुसने के बन्याद पर मजहबे इसलाम को पीट के पीछे रख देते हैं और अपने आपको सबसे बरा हीरो मानने लगटा है और आज मुसल्मान अक्सर मुसल्मान नوجमानों की फिक्रत ये बन चुकी है कि नमाज पढ़ो या मत पढ़ो अपनी जिन्दगी में बरी बरी बिल्दीने बना लो अपनी जिन्दगी में बरी बरी बिल्दीने बनाना काम्याब है अपनी जिन्दगी में बनला खरीदो दुकान बनाओ मकान बनाओ ये ही काम्याबी की दमिल है आप अक्सर नाजवानों का हाल ये है कि नाजवान अपने अंदर और अपने फ्रुपे ये बना चुके है कि नमाजे फजर कजा हो जाए हो जाए उससे कोई पर्वा नहीं है मुझे जएदा तो जमीन खरीबना है ताकि मेरी जिन्दगी में इंकलाब आजाए अक्सरियत मुस्मिन नाजवानों का हाल ये है कि हराम कमाई हो या ना हो हराम कमाई से बरी बरी बिल्डी में बनाना है ताकि मुझे दुन्या काम्याब की निगाहों से देखे अब मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा मेरे दोस्त ये सब चीजे कभी इंसान को काम्याब नहीं बना सकता आप कहेंगे तो काम्याब बनने के लिए क्या चीज़ की जरूरत है तो अब दिल की तख्तियों पर नोट करो मेरी बार काम्याब वही शख्स होगा जो ठोबड़ी में रहकर खुदा को याद करता है काम्याब वही शख्स है जो अपनी खुनाहों को याद करके आसुबाता है वजी शख्से काम्याब है जो अपनी माबाप की नाफर्माने नहीं करता है वजी शख्से काम्याब है जो गुनाओं से लरस कर पावबा करता है वजी शख्से काम्याब है जो गरीबों के मदद करता है वजी शख्से काम्याब है जो नंगों को कपड़ा पहिडाता है वजी शख्से काम्याब है जो प्यासों को पानी पिलाता है वजी शख्से काम्याब है जो घुकों को खाना खिलाता है वजी शख्से काम्याब है जो मजजिदों को आबाद करता है वजी शख से काम्याब है जो अपनी जमारी में अपने नफस को पैड़ के नीचे कुचल देता है और मुस्तफा की सुन्यतों पे अमल करता है और मुस्तफा की सुन्यतों पे अमल करने के बाद मस्जिदा को आबाद करता है आईसा है श्रस कामयाब है आप गहेंगे मोला ना नहीं ये सब चीज़े अपनी जगे हक है लेकिन कामयाब आज की तारीخ पे वही की श्रस है जिनके पास बड़े बड़े महलाद हो जिनके पास बंग्रा हो जिनके पास कारों मारती हो मैं अब आपको बताना चाहूंगा जनावे वाला अगर बड़े-बड़े महलात पे रहना काम्यावी की दलिल है तो मुझे बताओ सबसे बड़ा काम्याव फिरौन को होना चाहिए था तो कि फिरौन अपने वक्ते के बादशाह है वो चाहते तो कड़ों मन्जिला महलात अपने घर के अंदर तामिर कर देता लेकिन आज फिरौन का नाम वो निशान मिट गया फिरौन का नाम लेने वाला कोई मुझूद नहीं है अगर जैदात वो जमीन एक ठाकरने की नाम काम् तो सबसे बना काम्याब नम्रूप को होना चाहिए था लेकिन नम्रूप का नाम लेने वाला कोई मुझूद नहीं है अगर नरम नरम पिसतारों पे नरम नरम गड़ों पे सोना काम्याबी की दली गरी है को सबसे बड़ा बादशा, सबसे बड़ा काम्याब पारून को होना चाहिए था अगर इंसान अपने अंदर गुरू और तकुबू पैदा करकर काम्याब बन सकता है तो मुझे आप ये बताए कि अबू जहिल से बड़ा कुछ मूर और तकुछ बूर किसके अंदर था सबसे बड़ा काम्याद अबू जहिल को होना चाहिए था लेकिन खुदा गवा है वो सब के सब ना मुरद है ना उन लोगों का कोई हैसित अल्ला की नजर में है ना दुनिया वालों की नजर में उन लोगों का कोई मकाम है और ना आज उन लोगों का कोई नाम लेने वाला दुनिया में मुझूद है वो सब के साथ जहन्न के एंधन बन चुके है और ये लोग जहन्न के ऐसे वादी में डाले जाएंगे जहां गर्मी ही गर्मी होगी जहां अंधेरा ही अंधेरा होगा अब जब आपने ए सब चीजे समाथ कर ले तो कान खोड़ कर सुन दो यही हश्र उन लोगों का होगा जो जान पूचकर अपने वक्त के नमास को छोड़ पैरता हो सबाद आल्ला क्योंके मेरे नबी फर्माते हैं जो नमास नहीं पढ़ता तो उनके लिए क्यामत के मैदान में ना नूर होगा और ना बुर्हान होगा और ना कोई बख्षिश का दर्या बलके वो प्यामत के दिन फिर आन और नमूत के हमरागा होगा मुझे बताओ पापियों के सफों में खड़े होकर अल्ला को क्या जबाब दोगे मेरा रफिर फर्माता है हलाकत है उन नमाजियों का जो चान वुझत अपने नमाजों को छोड़ बैठते है मुझे बताओ अपने आपको सुनी कहने बालो तुमने दिन को कहा समझा है अगर नहीं समझे हो तो आज की दुटबों पे अमल करते हुए अपनी जिन्दगी में इंकलाब पैदा कर लो इसलिए कि एक ना एक दिन मरना है और मरने के बाद मैदाने महशर में हमें और आपको खड़ा होना है उस वक्ते तुम अपने आखा को क्या मूझ दिखाओगे क्या रफ का फर्माने नहीं सुना मेरा रफ हर्माता है कल तयामत के दिन जन्नत वाले जन्नत में जाएंगे जन्नत वाले जन्नत में जाएंगे तो जन्नत वाले जन्नत वाले को देख कर पूछेंगे मा सलक अपन धीर सकर तो बेक और सी चीज जन्नत में लेके आई है तो जहन्नम वाले जवाब देंगे लंड़ उंबियल मुसलें हम दुनिया में रहकर खुदा की अबादत ना किया करते थे हम दुनिया में रहकर खुदा की अबादत ना किया करते थे और खुदा की अबादत को छोड़कर मस्जिदों को विरान करके अपने घरों में बरकत बूनने वालो अपनी जिन्दगी में लंबी उमर की द्वा मानने वालो अउलादों से नफा हासिन चाहने वालो अगर अउलादों से नफा चाहते हो विस्त में बरकत चाहते हो जिन्दगी में सुपूर चाहते हो तो खुदा की अबादत किया करो मस्धितौ को अबाद करो जब तुम अल्ला के घर को अबाद करे hoop तो अल्ला झमारे घर को अबाद करे हमने समझा क्या हूए हम तो यह ली कहते है की आजो सेख़़ो नर्क्यों की इज़त की तहफ़ज नहीं है आए दिन अख़वारों में हम पढ़ते रहते हैं आप पढ़ते रहते हैं अख़वारों के जरी पता चलता है कि हिंदुस्तान में आज भी एक मिनट में एक लड़कियों के साथ बलतकार किया जाता है अमरीका में एक मिनट के अंदर कई कई रेप और बलतका लड़कियों के साथ होता है तब जाके मुसल्मान का चाहिए करता है कि लड़कियों की इज़त पर मुटा जाता है अल्ला की मदद का है मेरा घर करेशान हाल है अल्ला की मदद का है मक्सिदों को तोड़ा जाता है अगर किसी को कैंसर का मर्ज हो और इसे सरदर्द की बोली दे दिया जाए तो मुझे बताओ क्या सरदर्द की बोली से कैंसर का मर्ज सही होगा नहीं होगा जब आपनी ये मान लिया और आये दिक कभी तौबा की महफिदे सजा रहे हैं कभी दरब खाने मिलाद मुस्तफा सजा रहे हैं तो क्या तुमने अल्ला का फर्मान नहीं सुना अल्ला ने तो अपने महभूद के जर्ये से अपने बन्दों को ये कहरवा दिया है बुर्अ को था बदा लेता है जो बन्दाद अपने अंदर से अबादत के फ़ण करें सुएन आ लाख, अपनताहिन लुद्ण तो थो लाख फ़णकर अपने अबादत की तुलब गारो जब्हा अपने नभी के िावान को सुनो मेरे नभी फरमाते हैं उस कौम से अल्ला मदद का हाथ हटा लेता है जो कौम बेनमाजी हो जाए जो कौम मस्जितों को दिरान करते और सिर्फ इंसान ही नहीं बलके हद्रत अबु सभी तब का दिर और यहां में लिखते हैं कि जो बंदा नमाज नहीं पड़ता जो बेनमाजी है तो उनके लिए धुया में कीड़े और मपोरे भी बत्वा करते ही चोटे चोटे कीड़े अल्ला की वारगा में दुआ करती है बारे लाहा तू मुझे इतनी ताकत दे दे कि मैं इस बेनमाजी को दबास कर मार दूँ मुझे बताए जिस पॉ miss के लिए छोटे चोटे कीड़े मपोरे जिनके पुई अफात नहीं तो जिस पॉम के लिए कीड़े और मपोरे बत्वा करे जिस पॉम के लिए खचमर और जानवर बत्वा करे तो फिर वह और की जज़के साथ दुन्या में कैसे जी सकती है हमें मस्जशितों को मिरान करके सचा कि डौलत के बुनियाद पर हम चेन वो सुकुन खरीद लेंगे लेकिन आप कभी नहीं खरीद सकते इसमिने कि ये मस्जशित को आप जो मस्जशित को आप उलाद रहे हैं वो मस्जशित राद की तनहाई में रब्ब काइनाती बार्णा में बद्धा करती है रब्ब काइनात जिस तरह ये गाउगाने मुझे विरान रखा है तो भी इस गाउगान को विरान कर दे अब मुझे ये बताओ कि जिस कौन के लिए मस्जिब बद्धा करे रहे कौन अबाद कैसे है जालाद कि तुम्हें पता नहीं कि मेरे नभी ने फर्माया आई अली तीन कामों पे देर मत करो आली तीन कामों पे देर मत करो मौला अली कहते है या रसूल आलाँ वो क्या-क्या है तुम मेरे अभी फर्माते हैं जब नमाज का उम्मे आ जाए तो नमाज परने में तुम तेरे मत्या लगाए आस एक दिन में मस्जिद के अंदर को अजिन पांच पर तबा है या अलस्वला है या अलस्वला की स्दावे लगाता है मुझे बताओं मस्जिद की आमाज को सुनकर इतने आद्मी मस्जिद के अंदर करे जाती है आज मुसल्मानों के पास हर चीज़ के लिए वक्त है लेकिन नमाज पढ़ने के लिए वक्त नहीं है और मुसल्मानों का हार को ये हो चुका है अगर कोई MLA और MP बुलाए तो पूरे दिल पूदते हैं उचलते हैं कि मुझे आज MP ने बुलाया है MLA ने बुलाया है जनावे वाला मुसल्मान कितना व्यारपी है कि मुसल्मानों को MLA नहीं MP नहीं बलके एक दिन में पांच मर्तबा अहकम अलहाकमीन बुलाता है तो मुसल्मान कितना खुश्मजिब है अब मुझे बुला रब बुलाता है तो तु किर नहीं जाते मस्जिब जब तक मुसल्मान आजान को सुनकर रब के बुलाबे पे मस्जिब जाता था तो मुसल्मान हर जगे कामियाब था और जब से मुसल्मान रब के भुलाने के बावजों अपने घर में बेटे रहते हैं दुनिया के कारोबार में लगे रहते हैं तब से मुसल्मान परेशानी में मुट्तला होने लगा आज आप ही देख लें कोड़ना वायरस से हर कोई परेशान है भेस के परधान मंतरी आए दिन आपके सामने भासन देते हैं मास्क लगा के चलो सैनी टाजर को रो दो दो मिने बाद यानि जो चीज इसलाम ने साड़े चोदो सो साल पहले मेरे नभी ने अपने मानने वाले को बता दिया वही एक काफिर अपनी जबान से आपको तिह रहा है ये भी तो मेरे रग का करम है लेकिन कौन ऐसा बंदा है कोरोना वायरस जब से आया है तो मुझे बताए कौन ऐसा बंदा है जो रात की तनहाई में उट कर अपने घर के अंदर मुसल्ला बिचाते हैं मुसल्ला बिचाने के बाद अपनी प्रेशाई को रख की बारगा में जुकाता है सव में से एक दो फीसद अगर ऐसा बंदा मिल जाए तो ये भी पिसमत की बात है नहीं तो आज 99 परसंट मुसल्मान अभी भी कोरोना वारस के माहूल में भी भुणाहों के अड़ों को आबाद करते हुए नज़र आता है और इसकी वज़े यही रहा कि मुसल्मान आज भी नहीं सुद्रा तो मुसल्मान की यहां से खर्शानिया भी ख़त में नहीं दूए तो मुसल्मान भी भी अग सیबर्श निकल जाए मास का नाज नेचान पर नए और वारस से वारति है चाहते हो तो मास्क और से ज़ार की ज़रूरत नहीं वह अपनी हग हैvity हैं तबרך करता है तो तुम रब की इबादत करकर मेरे नभी के आखों पे धंदक पहुचा दो रबे काइना तुम्हे परिशानिये से निकाल कर फुट पराफ करते सुभान अल्लाव ज़रूरत इस बात की है कि आप इबादत करे और आप ये ना सोचे कि हम इबादत नहीं करते हैं फिर भी मेरे घर में बरकते हैं फिर भी हम अईश और अराम से अपनी जिन्दकी को बजारते हैं मैं आपको बता दूँ कि सबसे बड़ा जो आजाब है बंडे के ऊपर